नमस्कार, आप सभी का मेरे channel Swats Passion पे पुनः से स्वागत है, अभिनंदन है। आप जिस तरह से अपने पढ़ाई पे फोकस किए हैं, आप इसी तरह से फोकस करते रहिएगा। आज का जो टॉपिक है वो है स्पेंसर का Organismic Analogy का थ्योरी। स्पेंसर को जब हम पढ़ते हैं अपने यूजी पीजी के सिलेबस में मोस्टली, तो दो थ्योरीज उनकी पढ़ते हैं। एक Organismic Analogy की थ्योरी पढ़ते हैं, सावयवी सादृश्यता का सिद्धांत पढ़ते हैं, और एक सामाजिक उद्विकास का सिद्धांत पढ़ते हैं, Social Evolution की थ्योरी पढ़ते हैं। Social Evolution की थ्योरी में हम सिंपल टू कॉम्प्लेक्स और मिलिटेंट और इंडस्ट्रियल सोसाइटी के प-, के बारे में पढ़ते हैं। Organismic Analogy की थ्योरी में हम मोस्टली पढ़ते हैं किस तरह से Living organism और सोसाइटी का कोरिलेशन है। स्पेंसर ने अपने इस ऑर्गेनिज्मिक थ्योरी में Living organism, एक सावयव को और एक समाज को आपस में उन दोनों की तुलना की है। कुछ पॉइंट विभिन्नता के भी बताए हैं, पर मेनली उन्होंने समाज को एक सावयव के रूप में ला करके खड़ा कर दिया, क्योंकि वो दौर जो था वो डार्विन के थ्योरी का दौ-, दौर था। तो कहा जाता है कि स्पेंसर बहुत हद तक डार्विन की थ्योरी, अ, से इंस्पायर्ड थे, इसलिए उनको बुलडॉग भी माना जाता है सोशलॉजिकल वर्ल्ड में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। प्लीज़ आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगले नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। दूसरों को शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए और ऐसे ही अपना स्नेह बनाए रखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। किसी भी थिंकर्स को पढ़ने से पहले थोड़ा सा हम उसके लाइफ स्केच को ज़रूर जानते हैं और हमें जानना भी चाहिए। तो सबसे पहले मैं Herbert Spencer के बारे में थोड़ा ही बहुत, अ, मैं यहाँ पर बता रही हूँ, जिसमें कि सबसे पहले कि 1820 से लेकर के 1903 तक इनका टेन्योर रहा, मतलब डेट ऑफ बर्थ जो है वो 1820 से 1903 तक। And was born in Derby England, मतलब कि ये भी ब्रिटिश जो, अ, सोशियोलॉजिस्ट थे उस रूप में इनकी, अ, जो उपस्थिति है सोसाइटी में है। और 27 अप्रैल 1820 में इनका जन्म हुआ। And he was recognise as one of the important social philosopher of the nineteen century. 19वीं शताब्दी के ये बहुत महान सामाजिक, अ, जो एक वैज्ञानिक के रूप में, समाज वैज्ञानिक के रूप में उभर करके सामने आए। और माना जाता है कि ये कॉम्टे की जो इवोल्यूशनरी अप्रोच की धारा है उसको आगे बढ़ाने का इन्होंने काम किया था और इन्हें क्लासिकल इवोल्यूशनरिस्ट थ्योरी का फादर भी माना जाता है। ठीक है, फादर ऑफ क्लासिकल इवोल्यूशनिस्ट, आप समझ जाएंगे कि किस तरह से, किस तरह से इन्हें हम इसका फादर मानते हैं, क्योंकि इनकी थ्योरी ही पूरी Social Evolution की थ्योरी है। और 1894, सॉरी, 1848 में ये द इकोनॉमिस्ट बहुत रेनाउंड जर्नल था, उसमें ये एज अ एडिटर अपॉइंट हुए। और 1850 में आते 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 इन्होंने अपना सबसे बड़ा काम सोशल स्टैटिक्स, इनका मेजर वर्क है, इसको इन्होंने कंप्लीट किया। And he is famous for his theory of social evolution and organismic analogy in the study of sociology. तो समाजशास्त्र में इनकी दो थ्योरी बहुत ज़्यादा फेमस है, Social Evolution की थ्योरी और Organismic Analogy की थ्योरी। दोनों ही थ्योरी, सामाजिक उद्विकास का सिद्धांत और सावयवी सादृश्यता का सिद्धांत, ये दोनों ही थ्योरी मैं आपको पढ़ाऊंगी दो वॉल्यूम में, पार्ट वन और पार्ट टू में। तो पार्ट वन में मैं Organismic Analogy की थ्योरी पढ़ाऊंगी जो कि इसी वीडियो में शुरू होगा। अब इनके कुछ इंपॉर्टेंट राइटिंग्स देख लीजिए, क्योंकि बहुत जगह पे इनकी किताबें पूछी जाती हैं। तो principle of ethics, synthetic philosophy, principle of sociology जो कि 1880 में आया, सोशल स्टैटिक्स जिसका भी मैंने नाम लिया था 1850 में कंप्लीट किया, principle of biology, the study of sociology and the first principle. First principle भी इनकी बहुत इंपॉर्टेंट बुक में से है। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं इनकी Organismic Analogy की थ्योरी। Organismic Analogy, इसको समझने के लिए, जानने के लिए एक सीधा सा फंडा ये है कि इन्होंने Living organism को और सोसाइटी को कंपेयर किया। ठीक है, मतलब Living organism के कैरेक्टरिस्टिक्स को और सोसाइटी के कैरेक्टरिस्टिक्स को एक रूप में ला करके खड़ा कर दिया। तो समाज को एक जीवित व्यक्ति के रूप में, एक सावयव के रूप में उसकी तुलना, अ, स्पेंसर ने की है अपने Organismic Analogy की थ्योरी में। आप जब इसको आगे पढ़ेंगे तो आपको वन बाय वन क्लियर होता जाएगा कि किस तरह से समाज को एक Living organism से उन्होंने तुलना की। और कहीं हद तक माना जाता है कि जो स्पेंसर थे वो डार्विन के, अ, सिद्धांत से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे, क्योंकि उसी समय डार्विन की थ्योरी आई थी और डार्विन ने Evolutionary theory दिया था कि किस तरह से एक Living organism होता है। मतलब सबसे पहले एक, अ, एग का डेवलपमेंट होता है एम्ब्रियो में और लगातार उसमें डिव-, सेल डिविजन्स होते हैं और सेल डिवीज़न होते होते एक पूरा का पूरा एक मनुष्य का रूप, अ, बन जाता है, एक Living organism बन जाता है। अ, उसी तरह से इसी सिद्धांत से प्रभावित होकर के स्पेंसर ने सोसाइटी का कंपैरिजन Living organisms से किया और आप आगे चल के सारे पॉइंट्स में देखेंगे। तो स्पेंसर ने प्राणी शास्त्रीय या सावयवी उद्विकास सिद्धांत को समाज पर लागू किया, ये जो मैं अभी बता रही हूँ, और यह निष्कर्ष निकाला कि समाज भी एक सावयव के रूप में, मतलब समाज भी एक, अ, Living organisms के रूप में है, क्योंकि दोनों में अनेक समानताएँ होती हैं और दोनों के उद्विकास की प्रक्रिया भी एक जैसी होती है। दोनों का इवोल्यूशनरी आप फेज देखेंगे, चाहे वो Living organism का फेज हो, चाहे वो किसी सोसाइटी का हो, दोनों का जो एवोल्यूशनरी मेथड्स होते हैं, इवोल्यूशनरी प्रोसेस होते हैं, वो एक जैसे होते हैं। तो ऑर्गेनिज्म, Organismic Analogy, ये थ्योरी जो है वो सावयवी सादृश्यता इसको हम हिंदी में कहते हैं, मतलब कि समाज एक सावयव के रूप में, society as a Living organism, ठीक है। To see society as an organism, इन्होंने समाज को एक ऑर्गेनिज्म के रूप में देखा, एक सावयव के रूप में देखा, and he borrowed this concept from the biology. अब मैं एक यहाँ पर डायग्राम जैसा बनाई हूँ, आप इसमें देखिए कि जैसे एक ह्यूमन बॉडी होती है, ठीक है, ए-, एक आप अपनी ही बॉडी का, अ, एग्जाम्पल उठा के देख लीजिए। तो जैसे एक ह्यूमन बॉडी होती है उसके बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, इंटरनल एंड एक्सटर्नल ऑर्गन्स होते हैं, जैसे आईज होता है, नोज होता है, लंग्स होता है, किडनी होता है, लीवर होता है, इंटेस्टाइन होता है, heart, skin, chest, leg, hand, ear, ये सब और, अ, पार्ट्स होते हैं एक ह्यूमन बॉडी के। ठीक उसी तरह सोसाइटी है, समाज है, ठीक है, समाज के भी अलग-अलग पार्ट होते हैं। सोशल सिस्टम होता है, पॉलिटिकल सिस्टम होता है, एजुकेशनल सिस्टम होता है, रिलीजन होता है, कल्चर होता है, इकोनॉमिक सिस्टम होता है, हमारी मोरालिटी होती है, ईथिक्स होते हैं, वैल्यूज़ होते हैं, ये सब सोसाइटी में पाए जाते हैं। तो इसी तरह से उन्होंने कंपैरिजन किया कि किस तरह से एक ह्यूमन बॉडी जो है एक सोसाइटी की तरह होता है, ठीक है, या एक सोसाइटी जो है वो ह्यूमन बॉडी की तरह होती है। जैसे ह्यूमन बॉडी अलग-अलग पार्ट्स से मिलकर के बना होता है, उसी तरह समाज के भी अलग-अलग पार्ट्स होते हैं, समाज की भी अपनी एक संरचना होती है, स्ट्रक्चर होता है। और ये स्ट्रक्चर किन-किन चीज़ों से मिलके बना होता है, तो हमारे आर्थिक व्यवस्था से, हमारे राजनीतिक व्यवस्था से, हमारे शैक्षणिक व्यवस्था से, हमारे धर्म, संस्कृति, अ, इथिक्स, वैल्यूज, मूल्यों, इन सबसे मिलकर के समाज बना रहता है। अब आगे और भी मैं चीज़ों को बताऊंगी, यहीं पर एक बार मैं और बताना चाहती हूँ कि जिस तरह से ये सारे पार्ट इंडिपेंडेंट वर्क करते हैं, करते हैं ना, जैसे आँख अपना काम करता है, नोज़ अपना काम करता है, किडनी अपना काम करता है, जैसे आँख देखने का काम करता है, नाक हमारा सूंघने का काम करता है, किडनी जो है वो एक्सक्रीटरी सिस्टम करती है, जो वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं उनको बॉडी से बाहर निकालती है, उसी तरह हार्ट जो होता है वो ब्लड को प्यूरिफाई करने का काम करता है, पंपिंग करने का काम करता है। लंग्स जो होता है वो ऑक्सीजन को लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल करता है, इनहेल और एक्सहेल का काम करता है। मतलब सारे पार्ट्स अपना अलग-अलग काम करते हैं। पर ये सोचिए कि किसी एक पार्ट्स में अगर प्रॉब्लम होती है, फॉर एग्जांपल कि हमारे लंग्स में प्रॉब्लम हो गई या लिवर में प्रॉब्लम हो गई, तो उससे पूरी बॉडी इफेक्टेड होती है, होती है ना, पूरी बॉडी इफेक्टेड हो जाती है। उसी तरह हमारा समाज है, हमारे समाज के हर जो, अ, वो है पार्ट्स हैं वो सब अपना अलग-अलग काम करते हैं। सामाजिक व्यवस्थाएं समाज, अम, से संबंधित कार्यों को करती हैं, आर्थिक व्यवस्थाएं अर्थव्यवस्था और प्रोडक्शन और कंजम्पशन इनका काम करती हैं। जो शैक्षणिक व्यवस्था है वो अपने कामों में लगी रहती है। पर किसी एक व्यवस्था में अगर समस्या आती है तो उससे पूरा समाज प्रभावित होता है। तो इस तरह से कंपैरिजन दिखाया गया एक ह्यूमन बॉडी का एक सोसाइटी से। आगे हम देखते हैं कि according to Spencer the process और rule of evolution applies to the society. ठीक है, जो उद्विकास का नियम है, जिस तरह से एक मानव, अ, अ, के मानव का उद्विकास होता है, एक ह्यूमन बॉडी आगे बढ़ती है सेल डिवीजन के थ्रू, उसी तरह से ये उद्विकासीय प्रक्रिया समाज पे भी लागू होती है। और इसका नियम क्या है, ये, ये अच्छी तरह से पॉइंट याद करिएगा। ये जो छह शब्द है वही Organismic Analogy का कोर है। क्या है स्पेंसर की भाषा में उन्होंने बोला है कि society changes from indefinite incoherent homogeneity to definite coherent heterogeneity. ठीक है, क्या बोला है इंग्लिश हिंदी में भी समझ लीजिए कि सावयव जो है वो उसी तरह समाज एक अनिश्चित असंबद्ध समानता से निश्चित संबद्ध विभिन्नता में बदलता है। ठीक है, इस पूरे छह पॉइंट्स को मैं अच्छी तरह से एक्सप्लेन करूंगी, पर ये मान के चलिए कि ऑर्गेनिज्मिक थ्योरी का यही छह शब्द कोर है, heart of this organismic theory, कि बताया गया कि the evolutionary phases या इवोल्यूशनरी प्रोसेस जो होता है, उद्विकासीय सिद्धांत जो होते हैं या प्रक्रियाएं होती हैं, वो इनडेफिनेट इनकोहेरेंट होमोजेनिटी से डेफिनेट कोहेरेंट हेट्रोजेनिटी की तरफ चलती है। लाइकवाइज जो Social Evolution होता है, जब समाज का जो उद्विकास होता है वो भी इनहेरिटेड In sorry indefinite incoherent homogeneity से डेफिनेट कोहेरेंट हेट्रोजेनिटी की तरफ मूव करता है। अब मैं इस छह पॉइंट को आपको एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। सबसे पहले हम उठाते हैं प्रिमिटिव एरा में जब सोसाइटी का इवोल्यूशन हुआ। मैंने इससे पहले अगस्त कॉम्टे को भी पढ़ाया है, उसमें सोसाइटी का इवोल्यूशन की बात कैसे होती है कि हम सबसे पहले प्रिमिटिव स्टेज में होते हैं, या मार्क्स की भी थ्योरी को आप देखिए तो हम प्रिमिटिव स्टेज में होते हैं, फिर धीरे-धीरे हम, अ, जो कि नोमैडिक लाइफ पे डिपेंड था, अब फिर धीरे-धीरे हम सेटल्ड स्टेज में आते हैं, फिर हम दास स्टेज में आते हैं, फिर हम एग्रीकल्चरल स्टेज में आते हैं, फिर हम इंडस्ट्रियल स्टेज में आते हैं और फिर हम पोस्ट, उम, इंडस्ट्रियल स्टेज में आते हैं। तो इस तरह से, या जिसको कैपिटलिस्ट सोसाइटी भी आगे चल के कहा गया, उसमें हम आते हैं। तो ये सोसाइटी का इवोल्यूशन है कि समाज जो है वो हमेशा सरल से जटिल की तरफ आगे बढ़ता है। जैसे प्रिमिटिव एरा में देख लीजिए, आदिम समाज में देख लीजिए, आदिम समाज में समाज कैसा रहा होगा, सोसाइटी वॉज वेरी सिंपल, बहुत सरल प्रकृति का होगा और इसके सारे पार्ट्स, सारे पार्ट्स मतलब जो पीछे मैंने समझाया है, सोशल सिस्टम या इकोनॉमिक सिस्टम या पॉलिटिकल सिस्टम या कल्चर या रिलीजन, जितने भी उसके पार्ट्स हैं वो सब घुले मिले थे, सब मिक्स्ड थे और किसी का अपना सेपरेट आइडेंटिटी नहीं था। ठीक है, प्रिमिटिव एरा में। अ फै-, जो फैमिली होती थी, a family use to do all kinds of socio economic and political task. जो परिवार होता था वही सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक सभी प्रकार के कार्यों को करता था। Society was just a group and lived a nomadic life. जो समाज होता था वो कैसा होता था, हम झुंड में रहते थे, हम बंजारों वाला जीवन जीते थे। ठीक है, मतलब वो झुंड एक साथ रहता था, दूसरे जगह गया, वहाँ लोगों का मतलब हंटिंग किया, फूड गैदरिंग किया, मतलब शिकार किया, खाना इकट्ठा किया और खा लिया। मतलब हमारी नीड जो थी उस समय, उम, वो थी फूड की, ठीक है, और थोड़ा बहुत एकोमोडेशन की और थोड़ी सी जो मिनिमम रिक्वायरमेंट थी वो थी हमारी, मतलब और कोई चीज़ की हमें ज़रूरत नहीं थी। ठीक है, उस टाइम पे nothing was certain at this level, उस टाइम पे कोई भी चीज़ सर्टेन नहीं थी, neither human life nor social organisation. तो इस तरह से वो समाज जो था, प्रिमिटिव सोसाइटी था, वो इनडेफिनेट था। इनडेफिनेट मतलब अनिश्चित था, मतलब समाज की कोई निश्चितता नहीं थी, बस एक झुंड गया, कहीं गया, वहां पर शिकार किया, लोगों को खाया, इंसानों को खाया, जानवरों को खाया और फिर वहां से चल गया। और क्या थी, इनकोहेरेंट थी, असंबद्ध थी, मतलब जो डिफरेंट पार्ट्स थे वो सब एक दूसरे से रिलेटेड नहीं थे, सब मतलब सब मिक्स थे और समानता थी, होमोजिनिटी थी, स्ट्रक्चर में डिफरेंस नहीं था, फैमिली ही सर्वे सर्वा थी। ठीक है, तो आप मेरे ख्याल से ये पहला तीन पॉइंट आप समझ गए कि इनडेफिनेट, इनकोहेरेंट, होमोजेनिटी से। ठीक है, मतलब कोई चीज डेफिनेट नहीं था, सब कुछ इनडेफिनेट था, असंबद्ध थे, सब कोई एक दूसरे से रिलेशन नहीं था और समानता थी। किसी भी जो स्ट्रक्चर के अलग-अलग हिस्से होते थे, मतलब इकोनॉमिक सिस्टम, सोशल सिस्टम, ये सब आपस में घुले मिले थे। पर जैसे जैसे सोसाइटी आगे बढ़ती गई, जैसे जैसे समाज का विकास होते गया, मनुष्यों के ज्ञान का विकास होते गया, मनुष्य की जो, जो अनुभव थे, जो एक्सपीरियंस थे और जो आइडियाज़ थे, विचार थे, उनके में विकास देखने को मिला। मतलब आप जान ही सकते हैं कि हम विकास ही किए हैं, हम, हमारा पतन नहीं हुआ है, हम हर दिन विकास करते चले गए। इसी से सोसाइटी जो है वो प्रिमिटिव से धीरे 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 प्रिमिटिव सोसाइटी से हम आगे बढ़ते गए और आगे बढ़ने के फलस्वरूप हमारे समाज की अलग-अलग जो संरचना के हिस्से थे उन वो क्लियर दिखने लगे, स्पष्टता दिखने लगे। धीरे-धीरे राजनीतिक संरचना दिखी, धीरे-धीरे शैक्षणिक संरचना दिखी, फिर धीरे-धीरे राजनीतिक संरचना दिखी और इस तरह से डिवीज़न ऑफ लेबर और स्पेशलाइजेशन दिखने लगा। मतलब अब विशेषीकरण दिखने लगा। विशेषीकरण जैसे कि राजनीतिक व्यवस्था अलग दिखने लगी, आर्थिक व्यवस्था अलग दिखने लगी। हर व्यक्ति हर काम को नहीं कर सकता था, हर व्यक्ति सिर्फ किसी एक स्पेसिफिक वर्क को ही कर सकता था। तो समाज की उन्नति के साथ, मनुष्यों के ज्ञान के विकास के साथ हमारा समाज भी धीरे-धीरे विकसित होते गया और सामाजिक जीवन के जो विभिन्न अंग थे वो भी स्पष्ट दिखने लगे। परिवार, राज्य, गांव, नगर, धार्मिक संगठन इत्यादि हिस्सों, हिस्से जो हैं, जो संरचना के अलग-अलग पार्ट हैं, वो हमें पूरी तरह से दिखने लगे और इस तरह से श्रम विभाजन और विशेषीकरण भी होते गया। जब ऐसा हुआ तो हम कहने लगे कि अब सोसाइटी जो है वो चेंज हुई डेफिनेट, कोहेरेंट और हेट्रोजेनिटी की तरफ। मतलब अब समाज में कुछ भी चीज जो कहा गया अनिश्चित नहीं रहा, निश्चित होते गया। ठीक है, अब लोगों में संबद्धता दिखाई देने लगी और संबद्धता के साथ-साथ विभिन्नता भी दिखाई देने लगी, क्योंकि हर पार्ट्स अलग-अलग बनना शुरू हुए। अब आर्थिक व्यवस्था अलग दिखने लगी, सांस्कृतिक व्यवस्था अलग दिखने लगी, इस तरह से समाज में वि-, विभिन्नता दिखने लगी। तो अब आप जो स्पेंसर का जो छह पॉइंट कोर था कि society changes from indefinite incoherent homogeneity से डेफिनेट कोहेरेंट हेट्रोजेनिटी की तरफ, तो आप इसको प्रिमिटिव सोसाइटी के एवोल्यूशन से लेकर के और आज की जो प्रेजेंट सोसाइटी है उसके एवोल्यूशनरी प्रोसेस में आप इन छह शब्दों को अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो स्पेंसर की जब भी Organismic Theory लिखें उसमें ये छह शब्द ज़रूर और ज़रूर से आने चाहिए।
अब हम आगे देखते हैं कुछ ऐसे बिंदुओं को जिसमें सिमिलैरिटी दिखाई गई है, समानता दिखाई गई है। देखिए, स्पेंसर का मानना है कि समाज, जो अभी हम लोगों ने पढ़ा कि समाज एक प्राणीशास्त्रीय व्यवस्था की भांति है, ठीक है, एक सावयव की भांति है और दोनों की संरचना और कार्य समान है। दोनों की मतलब एक सावयव का और समाज का। सावयव की भांति समाज के भी क्रमिक विकास सरल से जटिल की तरफ होता है। जैसे एक सावयव जो है वो सरल से जटिल की तरफ आगे बढ़ता है, उसी तरह एक समाज भी सरल से जटिल की ओर आगे बढ़ता है। जिस तरह से एक सावयव में श्रम विभाजन आगे होता जाता है, उसी तरह समाज में भी अलग-अलग ये संरचनाओं के और अंगों के निर्माण के फलस्वरूप श्रम विभाजन आगे बढ़ता जाता है। तो इस तरह से हम लोगों ने यहाँ पर, मैंने कुछ यहाँ पर पॉइंट्स लिखे हैं कि किस तरह से सोसाइटी और Living organism को एक दूसरे से कंपेयर किया जा सकता है। तो पहला पॉइंट देखते हैं कि growth and development of both society and living organism, कि सावयव का और समाज का दोनों का ही विकास होता है, दोनों का ही डेवलपमेंट होता है। कैसे होता है? सिंपल से कॉम्प्लेक्स के रूप में होता है और ग्रेजुअल होता है, मतलब धीरे धीरे। ऐसे हम नहीं कह सकते कि सडन कोई सोसाइटी प्रिमिटिव रही होगी और वो सीधे इंडस्ट्रियल सोसाइटी में कन्वर्ट हो गई, ऐसे नहीं होता है, ग्रेजुअली होता है ये जो। और कोई भी प्रक्रिया जो होती है वो ग्रेजुअली ही चलती है और सिंपल से कॉम्प्लेक्स की तरफ। जैसे एक Living organism या एक सावयव का जब जन्म होता है तो एक छोटा सा एग होता है ना एम्ब्रियो में, और उस एग में सेल डिवीजन होते जा होते होते शुरू में जब एक एग आता है तो वो सिंगल सेलुलर होता है, सिर्फ एक ही सेल उसमें होते हैं, और उस सेल में जब लगातार सेल डिवीजन सेल डिवीजन होते जाता है तो एक वो कॉम्प्लेक्स रूप बना देता है एक Living organism का। आज हमारा देख लीजिए जो स्ट्रक्चर है वो कितना कॉम्प्लेक्स है। उसी तरह समाज भी होता है, समाज भी सरल से जटिल की ओर आगे बढ़ता है और धीरे-धीरे ये विकास की प्रक्रिया होती है। तो दोनों में इस तरह से समानता है। दूसरी समानता की बिंदु है कि no self of its own, दोनों का अपने आप में कोई आइडेंटिटी नहीं होता है। जब सरा, सॉरी, समाज भी जब प्रारंभिक अवस्था में रहा होगा तो उसका भी अपना खुद का कोई भी आइडेंटिटी नहीं रहा होगा, जिस तरह से एक सावयव का होता है। शुरू में जब एक एग बना होगा तो उसका अपना खुद का कोई आइडेंटिटी नहीं होगा। In beginning it is small and simple, शुरू में ही दोनों ही सरल रहे होंगे, दोनों ही छोटे होंगे और धीरे-धीरे विकास की प्रक्रिया के फलस्वरूप ये कॉम्प्लेक्स होते चले गए होंगे। तो दूसरी सिमिलैरिटी Living organism और सोसाइटी में ये है। तीसरी जो सिमिलैरिटी है वो है close relationship in its parts and organs. दोनों के ही पार्ट में, दोनों के ही ऑर्गन्स में, ऑर्गन इन द सेंस मैं लिविंग ऑर्गेनिजम्स के, के लिए कह रही हूँ और पार्ट में सोसाइटी के लिए कह रही हूँ, तो दोनों के ही पार्ट में बहुत क्लोज रिलेशनशिप रहा है। ठीक है, जैसे कि in living organism different organs perform different functions for the continuity of whole. ये वर्ड स्पेंसर दिए हैं कि हर, जैसे लिविंग ऑर्गेनिज्म में अलग-अलग हिस्से अलग-अलग कार्यों को करते हैं, आँख अपना काम करता है, नाक अपना काम करता है, किडनी अपना काम करता है, पर ये अलग-अलग काम किस लिए करते हैं? ताकि होल, होल मतलब कि संपूर्ण जो है उसकी निरंतरता बनी रहे, मतलब एक शरीर की निरंतरता बनी रहे। उसी तरह समाज भी है, true for the society also. जैसे यहाँ पर अलग-अलग पार्ट्स अपना काम करते हैं, राजनीतिक व्यवस्था अपना काम करती है, आर्थिक व्यवस्था अपना काम करती है, पर किस लिए करती? ताकि संपूर्ण की निरंतरता बनी रहे, मतलब समाज की निरंतरता बनी रहे, समग्र की निरंतरता बनी रहे। तो ये तीसरा पॉइंट था। फोर्थ सिमिलैरिटी क्या है कि importance of the whole in both society and living organism, कि संपूर्ण का जो महत्व है वो दोनों में है, चाहे वो लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात की जाए, सावयव की बात की जाए, चाहे समाज की बात की जाए। यहाँ पर अलग-अलग हिस्सों का महत्व नहीं है कि किडनी बहुत महत्वपूर्ण है, लंग्स बहुत महत्वपूर्ण है, सब महत्वपूर्ण है, पर सब तब महत्वपूर्ण है जब वो अपनी अपनी भागीदारी दे संपूर्ण के, अ, औचित्य को बनाए रखने के लिए। इसी तरह समाज का अपना इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है, अलग-अलग पार्ट्स अगर इम्पोर्टेंस हैं, ठीक है, वो मानते हैं, पर वो किस लिए इम्पोर्टेंस है? ताकि सोसाइटी बनी रहे। तो चौथा जो सिमिलैरिटी है वो ये है। पांचवा सिमिलैरिटी क्या है कि there is one centre of control in both society and living organism. दोनों में ही, चाहे वो सावयव हो मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म हो, चाहे वो समाज हो, दोनों में ही एक जो है वो कंट्रोल की व्यवस्था है। मतलब सावयव में मस्तिष्क स्नायु द्वारा शरीर के विभिन्न अंगों पर नियंत्रण होता है और समाज में मस्तिष्क का यह कार्य सरकार एवं प्रशासन करती है। मतलब जिस तरह से ह्यूमन बॉडी को कंट्रोल कौन करता है? हमारा ब्रेन करता है। सारे पार्ट्स अपना अपना काम कर रहे हैं, पर कंट्रोल का काम कौन कर रहा है? ये ब्रेन कर रहा है। मतलब एक जो है सिंगल कंट्रोलिंग सिस्टम है, जिस तरह से लिविंग ऑर्गेनिज्म में, उसी तरह से समाज में भी सिंगल कंट्रोलिंग सिस्टम है। सोसाइटी को कंट्रोल करने का क्या कौन काम करता है? गवर्नमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन। तो पांचवा सिमिलैरिटी ये है।
छठी सिमिलैरिटी क्या है कि living organism is made up of cell whereas society is made up of individual. जिस तरह से सावयव जो है वो सेल से बन करके मिला, आप अगर अपनी बॉडी को देख लीजिए, पता नहीं अनगिनत सेल से मिल करके बना होता है, इसलिए हम इसको मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स भी कहते हैं। तो उसी तरह समाज का जो सेल है वो क्या है, वो इंडिविजुअल है, वो व्यक्ति हैं। जिस तरह से समाज बहुत सारे व्यक्तियों से मिलकर के बना है, उसी तरह जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो बहुत सारे सेल से मिलकर के बना हुआ है। तो ये कुछ पॉइंट्स जो मैंने बताए, छः पॉइंट्स ऑलमोस्ट, ये सिमिलैरिटी के बनाए बताए कि किस तरह से एक सावयव जो है वो समाज से मिला हुआ है, समाज जो है एक सावयव के रूप में काम करता है। आगे चल के स्पेंसर ने कुछ विभिन्नताएं भी बताई हैं कि समाज और सावयव में कुछ आधारभूत भिन्नताएं भी हैं। भिन्नताएं क्या हैं? पहला है कि development of living organism take place according to natural law in which living organism develop at certain speeds. जैस अब डिफरेंस क्या है कि जिस तरह से लिविंग ऑर्गेनिज्म में जो ग्रोथ होता है, जो डेवलपमेंट होता है, कुछ प्राकृतिक नियमों द्वारा होता है, ठीक है। पर जब समाज में अगर विकास की हम बात के करें तो समाज का विकास प्राकृतिक नियम के अनुसार नहीं होता है, बल्कि मनुष्यों के खुद के प्रयत्नों के फलस्वरूप होता है। मनुष्य द्वारा उस विकास की गति तेज या धीमी की जा सकती है, ठीक है। इस तरह से लिविंग ऑर्गेनिज्म नहीं है जो ग्रोथ की स्पीड है वो अपने आप चलती जाएगी, नेचुरल होता है ना ग्रोथ, उस पर हमारा कंट्रोल नहीं होता है। क्या आपके ऊपर कंट्रोल है कि आप अपने बच्चे को बच्चा ही रहने दें या आप बूढ़े ही ना हो या आप हमेशा यंग रहे? ऐसा तो नहीं होता है। नेचुरल लॉज होते हैं, अपने आप चलता रहता है ग्रोथ। पर सोसाइटी में अगर इस डेवलपमेंट की बात की जाए तो यह ह्यूमन के एफर्ट्स होता है, मनुष्यों के जो खुद के प्रयत्नों द्वारा होता है, और वो इस विकास की गति को धीमी भी कर सकता है और तेज भी कर सकता है। दूसरी विभिन्नता है कि जिस तरह से जो बॉडी है, जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स है, वो बहुत सारे सेल से मिलकर के बना होता है। अभी मैंने बताया, ये सिमिलैरिटी में बताया। उसी तरह समाज जो है बहुत सारे मनुष्यों से मिलकर के बना होता है। ये तो सिमिलैरिटी का पॉइंट है। इसमें डिफरेंस क्या है कि जो बहुत सारे सेल से मिल करके बना होता है, ये सारे सेल्स एक दूसरे से पूर्णतः घुले मिले होते हैं। आप ये नहीं बता सकते ये ऐसा सेल है तो वो वैसा सेल है तो वैसा सेल है, सब आपस में घुले मिले होते हैं। पर सोसाइटी जो बहुत सारे इंडिविजुअल से मिलकर के बना हुआ है, बहुत सारे व्यक्तियों से मिलकर के बना हुआ है, सभी व्यक्तियों की अपनी अपनी स्वतंत्र अस्तित्व होते हैं, ठीक है। कहा जाता है ना कि समाज में हर व्यक्ति का महत्व होता है, तो हर व्यक्ति का अपना महत्व होता है, अपना स्वतंत्र अस्तित्व होता है, हम उसको मिलने मतलब एक नहीं कर सकते, ठीक है।
तीसरा डिफरेंस क्या है सावयव और समाज में कि जिस तरह से लिविंग ऑर्गेनिज्म एक कंक्रीट है, मूर्त है, ठीक है, जैसे आप किसी अपने को ही देख लीजिए, आप एक <clears throat> सावयव हैं तो आप मूर्त रूप में दिखाई दे रहे हैं ना, आप ये दिखाई दे रहे हैं कि आप ये हैं, उस पर समाज हम मूर्त नहीं मान सकते। समाज जो होता है वो अमूर्त होता है। बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन आता है कि बताइए समाज मूर्त है कि अमूर्त है कि दोनों है, तो मैक्सिमम ऑफ द स्टूडेंट्स जो होते हैं वो दोनों पे टिक लगाते हैं, समाज मूर्त भी है और अमूर्त भी है, जो कि बिल्कुल गलत एक्सप्लेनेशन है। समाज जो है वो हमेशा अमूर्त होता है, एक समाज जो होता है वो मूर्त का, का उदाहरण होता है। एक मैं एग्जाम्पल भी यहाँ पर देती हूँ, जैसे मान लीजिए कि बंगाली समाज, ठीक है, एक एग्जाम्पल मैं दे, दे रही हूँ कि बंगाली सोसाइटी। अब बंगाली समाज जो है वो अमूर्त का उदाहरण है, क्योंकि बंगाली समाज कहाँ का बंगाली समाज। पर अगर हम कहें कोलकाता के किसी एक पर्टिकुलर एरिया का नाम ले लें, जैसे वाराणसी का मैं अगर उदाहरण दूंगी तो वाराणसी के सोनारपुरा के बंगाली, ठीक है, तो ये स्पेसिफिक हो रहा है ना, सोनारपुरा वाराणसी, जिसका अपना एक ज्योग्राफिकल लोकेशन है। बनारस का ये अपनी ज्योग्राफिकल टेरिटरी है, सोनारपुरा की अपनी ज्योग्राफिकल टेरिटरी है। पर आप देखिए सिर्फ अगर बंगाली समाज का हम उदाहरण है तो बंगाली समाज कहाँ का, ये तो क्लियर नहीं हो रहा है। तो हमेशा याद रखिए कि जो समाज होता है वो अमूर्त होता है और एक समाज जो होता है वो मूर्त होता है। तो ये दोनों में डिफरेंस है कि सावयव जो है, लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है वो मूर्त का उदाहरण है और जो समाज है वो अमूर्त का उदाहरण है। <clears throat> नेक्स्ट मैं डिफरेंस ये बता रही हूँ कि no centralization of consciousness in the society, whereas living organism it has centralized consciousness. अब देखा जाए तो सावयव में चेतना शक्ति केंद्रित होती है। चेतना शक्ति कहाँ केंद्रित होती है? आ, हमारे ब्रेन में, ठीक है, ब्रेन में, मस्तिष्क में चेतना शक्ति केंद्रित होती है। और इसके विपरीत अगर समाज की बात की जाए तो समाज में प्रत्येक अंग का पृथक चेतना शक्ति होता है। आप देख लीजिए, क्या किडनी का अपना चेतना शक्ति होता है, क्या हार्ट का अपना चेतना शक्ति होता है? नहीं होता है। मनुष्य के शरीर में चेतन शक्ति जो है वो कहाँ है? सिर्फ मस्तिष्क में है। पर अगर हम बात करें, अ, इसकी समाज की, तो समाज के हर अंग के, चाहे वो राजनीतिक व्यवस्था हो, चाहे आर्थिक व्यवस्था हो, चाहे सामाजिक व्यवस्था हो, सबकी अपनी अपनी, सबकी पृथक चेतना शक्ति होती है। तो ये कुछ मैंने आपको डिफरेंस बताए और कुछ आपको सिमिलैरिटी बताया। तो अब हम निष्कर्ष के रूप में क्या कह सकते हैं, मतलब जो अभी आपने पूरी तरह से Organismic Analogy की थ्योरी पढ़ी, सावयवी सादृश्यता का जो सिद्धांत पढ़ा, उसके निष्कर्ष में हम ये कह सकते हैं कि स्पेंसर का जीवित शरीर की समाज से तुलना का उद्देश्य जो था, ठीक है, स्पेंसर ने क्या उद्देश्य लेके काम किया कि जीवित शरीर की तुलना समाज से की, तो इसका उद्देश्य एक ऐसी व्यवस्था की ओर संकेत करना था जिसमें सावयवी व्यवस्था, मतलब जो Living organism सिस्टम है, की भांति चेतना शक्ति केंद्रित हो। इसके साथ ही समाज के प्रत्येक सदस्य के अंदर पृथक चेतना शक्ति के अस्तित्व को स्वीकार किया स्पेंसर ने। आपने अभी देखा कि उन्होंने कहा कि जिस प्रकार से जो Living organism होते हैं उसके अलग-अलग पार्ट में चेतना शक्ति नहीं होती, चेतना शक्ति केंद्रित होती है मस्तिष्क में। पर अगर समाज की बात की जाए तो समाज के हर व्यक्ति के अंदर पृथक चेतना शक्ति है, इसके अस्तित्व को स्पेंसर स्वीकार करते हैं और वे व्यक्तिगत स्वतंत्रता का समर्थन करते हैं। ठीक है, ये आप निष्कर्ष के रूप में कह सकते हैं, क्योंकि जब वो अलग-अलग जो अंग हैं उसके पृथक चेतना शक्ति को स्वीकार कर रहे हैं जब स्पेंसर, तो इसका मतलब ये है कि वो व्यक्तिगत स्वतंत्रता का समर्थन कर रहे हैं और यह निष्कर्ष निकालते हैं कि व्यक्ति का कल्याण राज्यों के नियंत्रण के अभाव के फलस्वरूप भी हो सकता है कि अगर राज्य का नियंत्रण हमारे ऊपर नहीं है, राज्य का नियंत्रण अगर नहीं भी है तो भी चूंकि हर व्यक्ति की अपना की अब, हर व्यक्ति की अपनी चेतन शक्ति है, तो उस चेतन शक्ति के द्वारा वो अपने कल्याण का कार्य कर लेगा। उसके लिए बहुत ज़्यादा राज्यों के नियंत्रण की आवश्यकता नहीं है। स्पेंसर के थ्योरी का अगर हम कंक्लूजन देखें तो इस तरह से है। तो फिर आपने Organismic Analogy theory को देखा, समझा, आपने देखा कि स्पेंसर ने किस तरह से सोसाइटी को और Living organism को आपस में कंपेयर किया और कुछ डिफरेंसेस के भी पॉइंट उन्होंने बताए। तो आप यहाँ पर कुछ सोर्सेज आपको दिए जा रहे हैं, उस सोर्सेज को भी आप ज़रूर कंसिडर करिएगा और अपने राइटिंग में रेफरेंसेस को ज़रूर कोट करने को मेंशन करिएगा कि आपने इन इन रेफरेंसेस को देखा है। तो होप आपको ये स्पेंसर की Organismic Analogy theory नाम से बहुत टफ लगता है, पर अगर हम उसको डीपली और बहुत एग्जाम्पल के साथ समझे तो थ्योरी को समझना भी थोड़ा ईजी होता है और रेलिवेंट कॉन्टेक्स्ट में। देखिए एग्जाम में ज़्यादातर अब जो बड़े एग्जाम्स होते हैं उसमें जो ये पूछे जाते हैं कि स्पेंसर के थ्योरी का कंटेम्प्रेरी सोसाइटी पे क्या है, आप क्या इफ़ेक्ट देखते हैं, या इस तरह से बहुत सारे थिंकर्स के पूछे जाते हैं। तो आप लास्ट में मैंने जो कंक्लूज़न बताया उस पर आप फोकस करिएगा कि किस तरह से स्पेंसर की जो थ्योरी है वो आज के कंटेक्स्ट में इम्पॉर्टेंट है। तो होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप पढ़ते रहिए, अपने शक्ति को मजबूत करते रहिए। आप सभी को मेरा प्रणाम है, बाय बाय है, बहुत सारा प्यार है, बाय।